हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे त्रिकोणमिति त्रिकोणमिति के कुछ besik formula, ठीक। और त्रिकोणमिति के जनक किसे माना जाता है? आर्यभट्ट को। अब देर न करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं फार्मूला, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। अब लंब बटे कर्ण क्या है, इसे आप लोगों को समझने के लिए पहले एंगल बनाना पड़ेगा हमें, ठीक है। ये क्या है हम लोग का लंब, और ये क्या है आधार, और ये है आप लोगों का कर्ण, ठीक है। अब हम लोग इसे लंब बोलते हैं और जिससे ये एंगल टिका हुआ है उसे बोलते हैं आधार। और लंब और आधार को जो रेखा जोड़ती है उसे बोलते हैं कर्ण। अब हम लोग इसका नामकरण कर देते हैं ए बी एंड सी, ठीक है। और जो लंब के सामने वाली जो कोण बन रहा है उसे बोलते हैं हम लोग थीटा। अब यहाँ देखिए साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, तो यहाँ क्या है ये लंब, ए सी हमारा क्या है लंब, और ए बी हमारा क्या है कर्ण। तो अब हम लोग जैसे गणित में हल करेंगे, गणित में हल करने के लिए इसे क्या लिखेंगे, लंब बराबर हमारा क्या है ए सी, तो यहाँ पर ए सी लिखेंगे बटे कर्ण बराबर क्या है हमारा, कर्ण बराबर ए बी, तो हम लोग लिखेंगे ए बी, ठीक है। अब, अब हम लोग देखते हैं साइन थीटा के बाद cos theta, cos theta, cos theta बराबर क्या होता है आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। तो यहाँ पर आधार क्या है बी सी, तो हम लोग लिखेंगे बी सी अपान में कर्ण बराबर क्या है ए बी, तो हम लोग लिखेंगे ए बी, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं टैन थीटा, टैन थीटा इसका क्या होता है लंब बटे आधार। तो यहाँ पर लंब क्या है? ए सी। लंब क्या है? ए सी। और आधार क्या है? बी सी। अब उसके बाद cot theta, cot theta, cot theta क्या होता है? आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। तो यहाँ पर हमारा आधार क्या है? बी सी, अपान में हमारा लंब क्या है? ए सी। ठीक है, अब कॉट थीटा के बाद सेक थीटा, सेक थीटा का हमारा क्या होता है? कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार। तो हमारे यहाँ अब यहाँ पर हम लोग फिर से बना देते हैं। ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी और ये हो गया हमारा सी। ये हो गया हम लोगों का कर्ण, ये हो गया हम लोगों का लंब और ये हो गया हम लोगों का आधार। अब सेक थीटा कर्ण बटे आधार, कर्ण क्या है हम लोग का? ए बी, आधार क्या है हम लोग का? बी सी। अब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा। अब हम लोग कॉसेक थीटा क्या है? कर्ण बटे लंब। तो कर्ण क्या है हम लोग का? ए बी, और लंब क्या है? ए सी।